हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे CHEMIOSMOTIC HYPOTHESIS के बारे में। तो इस वीडियो में आज हम लोग देखेंगे CHEMIOSMOTIC HYPOTHESIS क्या होता है, इसमें कौन-कौन सा प्रोसेस होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं एक बात कहना चाहता हूं कि आप लोगों को यह वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए हम देखते हैं CHEMIOSMOTIC HYPOTHESIS का डायग्राम। एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ये डायग्राम दिया गया है और मैं जो समझाऊंगा आपको वो मैं अपने एक नोट्स में बनाकर डायग्राम जो रखा हुआ हूँ उसके अकॉर्डिंग आप लोगों को समझाऊंगा। तो आइए हम लोग देखते हैं कि CHEMIOSMOTIC HYPOTHESIS होता क्या है। तो ये एक टर्म है CHEMIOSMOTIC। तो इसको, ये जो एक वर्ड है या एक टर्म है, तो इसको समझते हैं पहले इसका मीनिंग क्या होता है। तो इसको दो टर्म में ब्रेक करेंगे, दो टर्म में chemi plus osmotic, chemi plus osmotic. Chemi means होता है केमिकल, केमी बोले तो केमिकल और ऑस्मोटिक बोले तो ऑस्मोसिस। क्या केमिकल क्या ऑस्मोसिस। तो केमिकल जो होता है ये CHEMIOSMOTIC में, CHEMIOSMOTIC HYPOTHESIS में एक टर्म बार बार ये टर्म यूज होगा, ये है H प्लस। H प्लस को ही हम लोग प्रोटॉन बोलते हैं, बहुत पहले से पढ़ के आ चुके हैं। और ऑस्मोसिस बोले तो चेंज इन कंसंट्रेशन, तो ऑस्मोसिस भी पहले से जानते हैं कि क्या होता है। तो चेंज इन कंसंट्रेशन, तो क्या केमिकल क्या ऑस्मोसिस, ये समझ गए। तो इसका बस इतना ध्यान में रखना है कि केमी ऑस्मोटिक दो टर्म का वर्ड है, chemi plus osmotic, chemi means chemical और ऑस्मोटिक मीन्स ऑस्मोसिस। क्या केमिकल तो H प्लस या प्रोटॉन, ऑस्मोसिस क्या तो चेंज इन कंसंट्रेशन। तो ये टर्म याद रखना है, ये टर्म आगे यूज होगा जब मैं DIAGRAM BASED THEORY कुछ बात बताऊंगा तो उसमें ये टर्म बार-बार यूज होगा, तो बस ध्यान में रखना है। तो आइए अब हम लोग देखते हैं CHEMIOSMOTIC HYPOTHESIS का DIAGRAM BASED कुछ नॉलेज लेते हैं। तो यहाँ पे CHEMIOSMOTIC HYPOTHESIS समझने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग एक प्लांट सेल बनाए। यहाँ पे मैं अपने एक नोट्स में प्लांट सेल बनाया हूँ और सबसे पहले इस चीज़ को समझाऊंगा कि यहाँ पे प्लांट सेल में क्या-क्या है। तो प्लांट सेल में आप लोग पहले से पढ़ के आए हैं कि क्या होता है, आउटर सरफेस जो होता है वो सेल वॉल का होता है, आउटर सरफेस सेल वॉल का होता है। इनर सरफेस जो होता है वो सेल मेम्ब्रेन होता है। प्लांट सेल में आउटर सरफेस सेल वॉल और inner surface cell membrane. Plant cell के पेरिफेरी में मैं एक न्यूक्लियस छोटा सा बना दिया हूँ। प्लांट सेल के पेरिफेरी में मैंने एक न्यूक्लियस छोटा बना रखा हूँ।
और प्लांट सेल में क्लोरोप्लास्ट होता है, ये भी आप जानते हैं। तो क्लोरोप्लास्ट का ये जो रहा ये इनर मेम्ब्रेन है और ये आउटर मेम्ब्रेन। ओके, यहाँ पे ये थाइलेकोइड का स्ट्रक्चर है, ये सिंगल थाइलेकोइड है, एक के ऊपर एक रखा हुआ है, ये सब पार्टिकुलरली एक एक थाइलेकोइड है। ओके, और ये पूरे को जब हम लोग बोलेंगे तो ग्रैनम बोलेंगे। ओके, ये पूरे को जब बोलेंगे हम लोग तो ग्रैनम बोलेंगे। और यहाँ पे जो डॉट डॉट कुछ शो किया गया है या मैंने किया है, ये शो डॉट डॉट जो है ये थाइलेकोइड के आउटर सरफेस में या आउटर पार्ट में, इसको बोलते हैं हम लोग स्ट्रोमा। ये होता है लिक्विड मैट्रिक्स, किस चीज का? तो क्लोरोप्लास्ट का। ये क्लोरोप्लास्ट का डायग्राम है, तो क्लोरोप्लास्ट का ही होगा लिक्विड मैट्रिक्स। तो क्लोरोप्लास्ट के लिक्विड मैट्रिक्स को हम लोग बोलते हैं स्ट्रोमा। ओके, तो ये तो हम लोग प्लांट सेल का बात कर लिए। हाँ, एक बात और कि ये, ये थाइलेकॉइड है, तो यहाँ पे सिंगल थाइलेकॉइड लेते हैं, ये फिर ये सिंगल थाइलेकॉइड। तो ये जो थाइलेकॉइड के आउटर सरफेस पे जो होता है वो प्रेजेंट क्या होता है? लिक्विड मैट्रिक्स स्ट्रोमा होता है, ये ध्यान में रखना है। और एक बात और कि ये जो एक सिंगल थाइलेकॉइड, तो इसके ये बीच में ये जो गैपिंग है, व्हाइट व्हाइट से दिख रहा है कुछ, ये जो गैपिंग है ये क्या है? ये गैपिंग को बोलते हैं हम लोग, ये जो व्हाइट व्हाइट सा है, तो इस गैपिंग को बोलते हैं ल्यूमन। तो ये इनर साइड है थाइलेकॉइड का, ये जो इनर साइड है थाइलेकॉइड का इसको बोलते हैं ल्यूमन, और आउटर साइड को बोलते हैं स्ट्रोमा। ये हर एक थाइलेकॉइड के लिए होगा, बस एक निकाल के अब हम लोग इसका डायग्राम बनाएंगे और देखेंगे। तो मैं इसका डायग्राम पहले से बनाकर रखा हूँ थाइलेकॉइड का, क्योंकि अगर मैं क्लास लेते टाइम अभी वी-, अ, क्लास वीडियो स्टार्ट करके मैं डायग्राम बनाऊंगा तो बहुत ही लंबा वीडियो चला जाएगा, तो इसलिए मैंने से, मैंने पहले से बनाकर रख चुका हूँ या रखा हूँ। तो देखते हैं ये क्या होता है। तो थाइलेकॉइड का ये डायग्राम है, थाइलेकॉइड के डायग्राम में ये दो लाइंस दिखाई दे रहे हैं फ्रेंड। तो ये जो दो लाइंस है ये एक्चुअली में एक ही है, यहाँ पे दो लाइन नहीं होता है, डबल मेम्ब्रेनस नहीं होता है। ये, ये जो थाइलेकॉइड होता है ये सिंगल ही है, बस इसको मैंने जूम करके बनाया। यहाँ पे ये सिंगल ही है, दिख रहे हैं, दिख रहा है ना, ये सिंगल ही है, बस इसको मैंने जूम करके बनाया या बड़ा सा फिगर बनाया है, इसलिए ये डबल दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे कुछ लिखना था इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा ब्रॉड करके बनाया। ओके, तो देखते हैं क्या होता है। तो मैंने प्लांट सेल वाले स्ट्रक्चर में जो थाइलेकॉइड दिखाया था उसमें मैं बताया था कि थाइलेकॉइड के आउटर सरफेस पे जो होता है या आउटर साइड में, थाइलेकोइड के आउटर साइड में क्या होता है, स्ट्रोमा होता है। वो जो डॉट डॉट करके मैंने प्लांट सेल में दिखाया था, थाइलेकोइड के आउटर सरफेस पे दिखाया था ना, लिक्विड मैट्रिक्स जो होता है वो स्ट्रोमा। तो यही यहाँ पे मैंने डॉट डॉट नहीं दिया, बस ये समझना है, बड़ा सा फिगर है, ध्यान में रखना है, मैंने चारों तरफ लिख दिया है कि क्या होता है। तो यह यहाँ पे थाइलेकोइड के आउटर साइड में क्या होता है, स्ट्रोमा, इधर भी स्ट्रोमा, इधर भी स्ट्रोमा, इधर भी स्ट्रोमा और इधर भी स्ट्रोमा। ये स्ट्रोमा रहा। वो छोटा सा जो गैपिंग था थाइलेकोइड के बीच में, एक सिंगल थाइलेकोइड के बीच में ये जो, ये जो गैपिंग है, ये, ये छोटा सा ये गैपिंग है, इसको क्या बोले थे, ल्यूमन। तो यहाँ पर ये बड़ा थाइलेकोइड है तो बाहर तो स्ट्रोमा है, इनर साइड में ये रहा, ये इनर साइड है, तो ये ल्यूमन है, यहाँ लिख रखा हूँ मैं ल्यूमन, तो इसको बोलते हैं ल्यूमन। अब देखते हैं कि क्या-क्या प्रोसेस होता है CHEMIOSMOTIC HYPOTHESIS में। तो ये पी एस सेकेंड है, 680 नैनोमीटर का लाइट यहाँ पे एब्जॉर्ब होता है जेड एस की में, जैसा कि पहले से पढ़ के आए हैं। तो पी एस सेकेंड में लाइट एनर्जी आता है, तो लाइट एनर्जी जो आता है सबसे पहले कहाँ पर आता है, तो सबसे पहले आता है प्लांट सेल पे। प्लांट सेल में कहाँ, तो नॉर्मली लीफ पर, और लीफ में कहाँ, तो लीफ सेल जिसको मेसोफिल सेल बोलते हैं, और मेसोफिल सेल में कहाँ, तो क्लोरोप्लास्ट पर, और क्लोरोप्लास्ट में कहाँ, तो मेम्ब्रेन ऑफ थाइलेकोइड पे, और मेम्ब्रेन ऑफ थाइलेकोइड में कहाँ, तो वो क्वांटाजोम में, और क्वांटाजोम में कहाँ, तो L S C second and L S C first. तो अभी हम लोग को बात करना है एल एस सी सेकेंड के बारे में, दैट मीन्स कि पी एस सेकेंड। तो लाइट एनर्जी जो 680 नैनोमीटर का आएगा वो कहाँ आएगा, पी एस सेकेंड में, या एल एस सी सेकेंड बोले तो लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स सेकेंड। यहाँ पर लाइट इमिट्स होगा, जैसे ही लाइट इमिट्स होगा यहाँ से इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होगा। तो 4 इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है, यहाँ पे 4 इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है, सिंगल सिंगल होके एक एक करके इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है। तो यहाँ पे पी क्यू है, सबसे पहले क्या रहता है, पी क्यू, प्लास्टोक्विनॉन। तो क्यू जो है यहाँ एक इलेक्ट्रॉन लेता है तो ये क्या हो जाता है, पी क्यू से जब एक इलेक्ट्रॉन लेता है यहाँ से तो ये हो जाता है पी क्यू माइनस, और फिर यहाँ से एच प्लस ये एक्सेप्ट करता है। स्ट्रोमा साइड में एच प्लस ज़्यादा होता है, स्ट्रोमा साइड में एच प्लस का कंसंट्रेशन होता है ज़्यादा पहले फर्स्ट स्टेज में, तो यहाँ पे एच प्लस ये क्या करता है, गेन कर लेता है क्विनॉन।
तो यहाँ से जब पी एस सेकेंड से इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र होता है एक्साइटेशन होके, तो चार इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र होता है, तो पहला इलेक्ट्रॉन जैसे ही लेता है प्लास्टोक्विनोन तो क्यू पी क्यू माइनस हो जाता है, पी क्यू माइनस प्लास्टोक्विनोन माइनस हो जाता है, तो ये यहाँ से एक एच प्लस लेता है। फिर एक इलेक्ट्रॉन फिर से ट्रांसफ़र होता है, तो यहाँ क्या हो जाता है, ये पी क्यू माइनस जो रहता है, सॉरी यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होता है तो क्या होता है, पी क्यू माइनस, और ये एच फिर एक्सेप्ट करता है तो पी क्यू एच हो जाता है, ओके। और फिर से एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होता है तो पी क्यू एच माइनस हो जाता है, फिर से क्या हो जाता है, पी क्यू एच माइनस। पहले यहाँ पे मैं टर्म लिख देता हूँ, जब पी एस सेकेंड से इलेक्ट्रॉन एक्साइट होके और प्लास्टोक्विनोन के पास जाता है तो क्या हो जाता है, पी क्यू माइनस, एक इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हुआ तो, तो स्टोमा साइड से एक हाइड्रोजन इसके साथ बाइंड करता है तो ये क्या हो जाता है, माइनस हट जाता है और पी क्यू एच बन जाता है, ये पी क्यू एच बन गया। फिर दूसरा इलेक्ट्रॉन जैसे ही ट्रांसफर होता है पी क्यू एच के पास, ये पी क्यू एच के पास फिर से दूसरा इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होता है तो क्या हो जाता है, पी क्यू एच माइनस, तो फिर से यहाँ स्टोमा साइड से एच प्लस बाइंड करता है तो ये क्या हो जाता है, माइनस हट जाता है और पी क्यू एच टू बन जाता है। तो ये जो पी क्यू एच टू है ये एक्चुअली में रहता है पहले यहाँ पर और ये पी क्यू यहाँ रहता है। तो जैसे ही पी क्यू एच टू बनता है इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर के कारण या एच प्लस यहाँ से एक्सेप्ट करने के कारण, तो ये रिवर्स हो जाता है, यहाँ से पी क्यू एच टू यहाँ जाता है और यहाँ वाला पी क्यू यहाँ आ जाता है। ये बार बार बारी बारी से ये इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होते रहता है और ये रिमूव होते रहता है। अब यहाँ से जो पी क्यू एच टू है, तो एक्साइटेशन के बाद जो इलेक्ट्रॉन इसके पास आया तो ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करता है फिर साइटोक्रोम बी सिक्स के पास, और ये साइटोक्रोम बी सिक्स ट्रांसफर कर देता है एफ के पास, साइटोक्रोम एफ के पास। तो जब P Q H two electron का ट्रांसफर करता है साइटोक्रोम बी सिक्स से एफ को, उसी टाइम जो स्ट्रोमा साइड से एच प्लस लाया था पी क्यू एच टू, ये एच प्लस को ट्रांसफर कर देता है कहाँ, तो ल्यूमन साइड में, थाइलेकोइड के ल्यूमन साइड में। जिस टाइम साइटोक्रोम बी सिक्स के पास ये इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर करता है कौन, प्लास्टोक्विनोन एच टू, उसी टाइम जो इसके पास एच टू रहता है ये कहाँ दे देता है, तो ल्यूमन में, थाइलेकोइड के ल्यूमन में। इससे क्या होता है, थाइलेकोइड के ल्यूमन में एच प्लस का कंसंट्रेशन बढ़ जाता है, एच प्लस का कंसंट्रेशन बढ़ जाता है क्योंकि हम मेरे पास एक भी रुपया नहीं है, एक बार एक हज़ार रुपये कोई ला के दे देगा तो पैसा बढ़ जाएगा। वही होता है यहाँ पे थाइलेकोइड के लूमन में एच प्लस का कंसंट्रेशन बढ़ जाता है। यहाँ पे स्टोमा साइड से जो एच प्लस लाया तो इसके कारण यहाँ पे स्टोमा साइड में एच प्लस का कंसंट्रेशन डाउन हो जाता है, लो हो जाता है।
पहला बात। दूसरा बात कि यहाँ H plus का कंसंट्रेशन तो बढ़ा ही, साथ साथ में यहाँ पे प्लस चार्ज, H plus बोले तो प्लस चार्ज का डेवलपमेंट बढ़ जाता है। तो ल्यूमन में H plus का कंसंट्रेशन के साथ साथ प्लस चार्ज का डेवलपमेंट भी हो जाता है। और यहाँ से जो स्टोमा साइड से H plus का कंसंट्रेशन घटा, इसका मतलब कि घटना मतलब कि माइनस साइन, तो यहाँ पे negative sign, negative sign, negative sign का डेवलपमेंट हो जाता है। तो आर पार, थाइलेकोइड के आर पार एक तरह का इलेक्ट्रॉन ग्रेडियंट का डेवलपमेंट हो जाता है, इलेक्ट्रिकल ग्रेडियंट का भी डेवलपमेंट हो जाता है। अब बात करेंगे ल्यूमन का, तो ल्यूमन में क्या होता है, H plus बढ़ा तो प्रोटॉन ग्रेडियंट, H plus बढ़ने से प्रोटॉन ग्रेडियंट का डेवलपमेंट, H और इससे पहले एक चीज देखें कि इलेक्ट्रिकल ग्रेडियंट, तो पहला इलेक्ट्रिकल ग्रेडियंट बढ़ जाता है, दूसरा प्रोटॉन ग्रेडियंट H plus के बढ़ने से। अगर H plus ज्यादा रहता है तो उस कंडीशन क्या होता है, प्रोटॉन ग्रेडियंट का। और तीसरा कि H plus ज्यादा मतलब पीएच कम, H plus ज्यादा मतलब पीएच कम, कंडीशन एसिडिक। तो यहाँ पे H plus ज्यादा है तो पीएच इसका डाउन होगा, पीएच डाउन मतलब कि पीएच ग्रेडियंट का भी डेवलपमेंट हो जाता है। तो पहला तो प्लस चार्ज का डेवलपमेंट अंदर हो जाता है H plus के आने से ल्यूमन में, स्टोमा में घटने से H plus का माइनस साइन का, दैट मीन्स कि निगेटिव साइन का डेवलपमेंट हो जाता है निगेटिव चार्ज का। तो एक तरह का आर पार थाइलेकोइड के आर पार इलेक्ट्रिकल ग्रेडियंट का डेवलपमेंट। दूसरा ल्यूमन साइड में proton gradient H plus concentration बढ़ जाता है, H plus के कंसंट्रेशन बढ़ने से प्रोटॉन ग्रेडियंट का डेवलपमेंट हो जाता है। और तीसरा कि जब H plus ज़्यादा हो तो पीएच कम होता है, तो यहाँ पे H plus ज़्यादा है तो पीएच कम, पीएच कम मतलब पीएच ग्रेडियंट का भी डेवलपमेंट हो जाता है, और पीएच कम बोले तो एसिडिक कंडीशन एसिडिक होता है। तो ल्यूमन का कंडीशन क्या होता है, एसिडिक कंडीशन होता है। अब ये जो साइटोक्रोम बी सिक्स एफ के पास जो इलेक्ट्रॉन आया था, ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो जाता है प्लास्टोसाइनिन के पास। हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे एक चीज देखते हैं, प्लास्टोसाइनिन ये कॉपर कंटेनिंग पिगमेंट होता है, प्लास्टोसाइनिन कॉपर कंटेनिंग पिगमेंट होता है, और यह कलर में ब्लू होता है कॉपर के कारण, because the presence of copper it is blue in colour. यहां पर साइटोक्रोम बी सिक्स एफ से एक एक करके इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है। तो यहाँ C P C C U plus two जो होता है, यहाँ एक इलेक्ट्रॉन लेता है तो P C C U plus बना देता है, प्लस टू से सी यू प्लस के फॉर्म में आ जाता है। फिर यहाँ से यहाँ बार बारी बारी से इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होते रहता है साइटोक्रोम बी सिक्स एफ से प्लास्टोसाइनिन में। और यहाँ जो एक इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हुआ तो plastocyanin C U plus two से प्लास्टोसाइनिन सी यू प्लस जो बन गया, उसके बाद यहाँ जो एक इलेक्ट्रॉन आया प्लास्टोसाइनिन सी यू प्लस के पास, ये ट्रांसफर कर देता है पीएच फर्स्ट में। 700 का नैनोमीटर का लाइट आता है तो फिर इलेक्ट्रॉन का एक्साइटेशन होता है और ये चला जाता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होके फेरेडॉक्सिन में, और फिर ये फेरेडॉक्सिन कहाँ दे देता है, two N A D P plus को। तो ये फिर से स्ट्रोमा साइड का बात किया, तो फिर स्ट्रोमा साइड में H plus का, यहाँ पे H plus होता है, स्ट्रोमा साइड में H plus होता है, तो two N A D P plus H plus को लेकर two N A D P H का फॉर्मेशन करता है। तो फिर से यहाँ पर H plus में कमी आया, स्ट्रोमा साइड में फिर से H plus में कमी आएगा। पहले तो आया ही था पीएच ग्रेडियंट के बनने से, प्रोटॉन ग्रेडियंट के बनने से और इलेक्ट्रिकल ग्रेडियंट के डेवलपमेंट होने से, ये तीनों के डेवलपमेंट से पहले तो H plus का कंसंट्रेशन ल्यूमन साइड में तो बढ़ा ही था, और साथ साथ यहाँ पे जब फेरेडॉक्सिन इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर करता है two N A D P plus को, फिर two N A D P plus stroma side से H plus के साथ बाइंड करके two N A D P H का फॉर्मेशन करता है। यहाँ पर फिर से स्ट्रोमा साइड में H plus का कंसंट्रेशन लो हो जाता है, डाउन हो जाता है। अब देखते हैं कि ल्यूमन में क्या-क्या होता है। तो ल्यूमन में पीएच सेकेंड, पीएच सेकेंड में स्प्लिटिंग ऑफ वाटर का प्रोसेस होता है। जेड एस की में मैंने पहले बताया था। तो यहाँ पे स्प्लिटिंग ऑफ वाटर कहाँ होगा, तो ल्यूमन में होगा, पीएच सेकेंड के ल्यूमन में होता है। तो पीएच सेकेंड के ल्यूमन में जब स्प्लिटिंग ऑफ वाटर होगा तो यहाँ फोर एच प्लस निकलेगा। यहाँ पर फिर से फ्रेंड्स तीन बार पहले, तीन बार पहले इलेक्ट्रिकल ग्रेडियंट का डेवलपमेंट जो हुआ, प्रोटॉन ग्रेडियंट का डेवलपमेंट हुआ, पीएच ग्रेडियंट, ओके, और एक बार two N A D P plus से जब two N A D P H का फॉर्मेशन हुआ, स्ट्रोमा साइड में एच प्लस का और भी लो हुआ कंसंट्रेशन, और फिर यहाँ पे जब एच स्प्लिटिंग ऑफ वाटर का प्रोसेस होता है तो फिर से यहाँ H plus का कंसंट्रेशन बढ़ जाता है, ल्यूमन साइड में फिर से H plus का कंसंट्रेशन बढ़ जाता है। स्प्लिटिंग ऑफ वाटर के कारण four H plus lumen side में बढ़ता है और ओ टू बाई प्रोडक्ट के रूप में रिलीज होता है। अब यहाँ जो H plus का कंसंट्रेशन ल्यूमन साइड में बढ़ गया तो ये H plus किसके थ्रू होके बाहर निकलेगा, किससे पास आउट होगा, तो ये देखते हैं आप। तो यहाँ पे एक सी एफ नॉट पार्टिकल और सी एफ वन पार्टिकल होता है। तो सी एफ नॉट जो पार्टिकल होता है ये कहाँ होता है, तो ये इसको बोलते हैं स्टॉक, ये जो स्ट्रक्चर है इसको स्टॉक बोलते हैं, और ये जो सी एफ वन पार्टिकल हो इसका स्ट्रक्चर को बोलते हैं हेड। सी, सी क्यों, तो यहाँ पे सी डिनोट करता है क्लोरोप्लास्ट को। माइटोकॉन्ड्रिया में भी आप लोग पढ़े थे एफ नॉट पार्टिकल और एफ वन पार्टिकल, लेकिन यहाँ पे सी है तो कुछ ज़्यादा अंतर नहीं है, बस अंतर इतना ही है, एफ नॉट वही है माइटोकॉन्ड्रिया वाला ही एफ नॉट पार्टिकल, और एफ वन पार्टिकल भी वही माइटोकॉन्ड्रिया वाला ही, बस यहाँ पे क्लोरोप्लास्ट के बारे में बात करते हैं, क्लोरोप्लास्ट के थाइलेकोइड के बारे में बात करते हैं, इसलिए यहाँ पे सी क्लोरोप्लास्ट को डिनोट करते हैं सी से, और यहाँ पे सी सी एफ वन मतलब कि क्लोरोप्लास्ट के ही, क्लोरोप्लास्ट को ही डिनोट करते हैं सी से। तो ये क्लोरोप्लास्ट का एफ नॉट पार्टिकल और ये क्लोरोप्लास्ट का सी एफ वन पार्टिकल। तो क्या होता है एफ नॉट पार्टिकल? तो integral protein, F naught particle जो होता है ये इंटेग्रल प्रोटीन होता है और वर्क एज चैनल। फंक्शन कैसे करता है? तो चैनल की तरह फंक्शन करता है। तो एक तरह से हुआ ही चैनल। ये जो H प्लस हुआ इसी के थ्रू निकलता है। तो H प्लस किसको बोलते हैं? प्रोटॉन को। तो प्रोटॉन का ये चैनल है, H प्लस का चैनल भी बोल सकते हैं और प्रोटॉन चैनल भी बोल सकते हैं। तो ये प्रोटॉन चैनल है। तो ये एक तरह का एफ नॉट पार्टिकल जो होता है सी एफ नॉट, ये जो है इंटेग्रल प्रोटीन है, वर्क एज चैनल या फंक्शन एज चैनल, चैनल के तरह वर्क करता है। तो प्रोटॉन का चैनल है। क्या होता है इंटेग्रल प्रोटीन? ये तो एफ नॉट बोल दिया इंटेग्रल प्रोटीन। इंटेग्रल प्रोटीन क्या होता है? तो the protein which is embedded in plasma membrane, ये एक तरह का प्लाज्मा मेम्ब्रेन है थाइलेकोइड। तो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है इसमें एम्बेडेड है, धसा हुआ है। ये जो एफ नॉट पार्टिकल ये धसा हुआ है। तो वैसा प्रोटीन जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन में धसा हुआ होता है उसे कहते हैं integral protein. The protein which is embedded in plasma membrane. तो ये रहा। अब यहां से जो इलेक्ट्रॉन मतलब कि सॉरी प्रोटॉन H प्लस जैसे जैसे पास आउट होता है, तो ये जो पास आउट होगा सी एफ नॉट से होते हुए सी एफ वन से क्रॉस करेगा। तो जैसे ही सी एफ वन से क्रॉस करेगा तो आपका बॉडी पे जो फ्रिक्शन आता है, अगर कोई घिसता है शरीर को, तो वहां से सेल का लॉस होता है, होता है, आप लोग जानते हैं। तो उसी तरह यहाँ अगर एफ वन से H प्लस जाता है, इस गेट से होके एफ वन से होके H प्लस जाता है, तो यहाँ से इसका कुछ एनर्जी लॉस होगा, होगा ही। एनर्जी जो लॉस होगा एफ वन का, ये जो एफ वन पार्टिकल का एनर्जी कुछ लॉस होगा, तो ये क्या करेगा, एटीपी सिंथेज एंजाइम यहाँ पे होता है। एटीपी सिंथेज एंजाइम जो होता है ये एनर्जी को लेकर एडीपी प्लस आईपी को, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट को एटीपी में कन्वर्ट कर देता है। यहाँ जो H प्लस का रिलीज होगा प्रोटॉन चैनल से, सी एफ नॉट से होते हुए सी एफ वन से, तो यहाँ पे एनर्जी का कुछ लॉस होता है। ये एनर्जी के लॉस के कारण एटीपी सिंथेज यहाँ पे एंजाइम एक प्रेजेंट होता है, एटीपी सिंथेज एंजाइम। ये एटीपी सिंथेज एंजाइम उस एनर्जी को गेन करता है और ये एडीपी प्लस आईपी को, adenosine diphosphate plus inorganic phosphate को कन्वर्ट कर देता है किस चीज में, एटीपी में। तो यहाँ पे एटीपी का फाइनली फॉर्मेशन कर दिया। तो केमियोस्मोटिक में हम लोग देखें कि क्या होता है, CHEMIOSMOTIC HYPOTHESIS में देखें कि एटीपी का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो ओके फ्रेंड्स, बाय। आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप कमेंट करना, लाइक करना, शेयर भी कर देना इस वीडियो को।